हमको अपने माता पिता की प्रती वफादार होना चाहिए कुत्ते को देखा आपने कुत्त जब अपन पालते हैं तो कुत्त जैसे ही अपन को मालिक को देखता तो क्या करता पूछ हिलाता है पूछ हिलाने का मतलब क्या होता प्रेम है वो प्रेम चाहरा है देना भी और पाना ठीक है जरूरी नहीं है कि आप जब उसको कुछ खाने को दें तब ही वो जो है आपसे प्रेम करेगा ठीक है इसी तरीके से संतानों को भी माता पिता के प्रती वफ़ादार और जिम्मेदार होना चाहिए पिता और माता बड़े कस्ट सहसे है के अपने बच्चों को पढ़ाते हैं उनके भोजन की व्योस्था करते हैं इसकूल की ड्रेस की व्योस्था करते हैं कापी किताब की व्योस्था करते हैं और इसके बाद भी बच्चे अगर ना पढ़ें कितना कस्ट होगा अगर आपने कोई पौधा दाल रहे हो खाद भी डाल रहे हो और वो ना बढ़ है तो गुसा आएगी कि नहीं दुख लगेगा ना इसी तरीके से हमारे माता पिता को भी दुख लग सकता है कस्ट हो सकता है कि देखो अब आप लोग पढ़ रहे हो अभी परिक्षा भी होने वाली कुछ लोग की हो भी बच्चों की उच्की चल रही है ना तो एक निश्चत समय पर आपको पढ़ाई करने के लिए बैठ जाना है बहुत ज्यादा आप नहीं उठ पाते हो जल्दी तो पांच बज़े तो उठाई जाओ कितने बज़े उठते हो बहुत बढ़ियां है ना हां तो पांच बज़े से भी सलाह लेने है भले मम्मी पापा पढ़े लेखे ना हो लेकिन सलाह माता पिता से जरूर लेना चाहिए क्योंकि माता पिता ने पूरा जीवन देखा है अनुभा होता है ना माता पिता को ठीक है क्योंकि असली रामायन असली रामकता असली भागवत वही है कि जो धरती माता का सम्मान रखे देश भक्त कौन होता है सही जो धरती माता की रक्षा करता है आपके गाउं में कोई पुलिस में भी होंगे है ना कोई फौज में भी होंगे आपके घर में है ना परिवार में कोई उसमें पुलिस में है ना किसमें है तो ये देश भक्त हैं, है ना, जो भी है, दादा जी है आपके न, हाँ, कह ना मैं, अच्छा, है ना, तो जो सैनिक होता है, है ना, सैनिक देश की रक्षा करते हैं, जैसे पेड़ खड़ा है, पेड़ के कान, मिट्टी का कटाव रुक जाता है, ठीक है, और नहीं तो पकड़ रहती मिट्टी के पकड़ रहती है जैसे छोटी-छोटी दूभी टायब अब लोग फिसल गिए ना मेड़ में रहने वाली लोग है अपनेको पता है कि मेड़ में भी कहां चलते है जहां ग्हास जमी होती जब बरसाथ होती है तो कि में टेश चलते हैं घास के उपर चलते हैं कि फिसल न जाएं चाहिए तो सहारा सब को चाहिए और माता पिता को एक चीछ चाहिए कि मेरी संतान खुब अच्छी हो जाए ठीक है खुब पढ़ लिक्के बड़ी हो जाए खुब बड़े आदमीं बन आए खुब अच्छा पैसा भी कमाए लेकिन इमानदार रहे ठीक है अगर आप डॉक्टर बन गए डॉक्टर बनके आपने खुब पैसा कमा लिया लेकिन पैसा कमाने के साथ साथ आपने दी सेवा भी दी है भगवान राम यही तो सिखाते हैं अपन कथाओं में क्यों सिख सिख्षक हैं उनकी जिम्मेदारी है और अच्छे सिख्षक हमेशा प्रयास करते हैं कि हमारा कोई भी बच्चा क्योंकि हर बच्चा जैसे हमारे बच्चे हो आप लोग कितने सारे बच्चे हमारे पास रहते हैं आप देखियो ठीक है कभी कभार नहीं भी होते हैं कोई दिक राम जी के गुरूजी जो थे, कृष्ण जी के जो गुरूजी थे, उनने अपने बच्चों को इतनी अच्छी सिक्षा दे कि भगवान बनगए, राम को अपने जानते हैं भगवान राम, भगवान कृष्ण, है ना, हनुआँ जी को देखो, यह सब भगवान है, संकर जी को देखो सब कोई अलग अलग पूजा करते हैं कोई दिक्कत ने, कोई देवी जी की पूजा करता है आपको जिसके पूजा करना करो कोई माना नहीं है हम यह नहीं बोलते हैं कि राम जी की करो, कि किष्ण जी की करो कि अल्ला की नहीं करो कि इसु की नहीं करो जिसकी आपको करना है और धरती माता की करो क्यों कि धरती माता से बड़ी कोई मा नहीं है धरती मा नहीं अगर अनाज देगी तो कोई देने वाला नहीं है और अनाज ही नहीं होगा तो आप किसी की पूजा करते रहो कुछ फरक पढ आप नदियों की पूझा करें धरती माता की पूझा करें हमारे रिशी मुनी और रक्षो की पूझा करते थे हमारे रिशी मुनी जो उनका दिमाग ज्यादा तेज़ था लेकिन बीच में कुछ लोग जो आए जिन लोग ने कहा अरे इस से क्या होगा अरे पेड़ से ही तो फल निकल रहा है ठीक है अगर आपको फल खाना केला खाना है तो केला बना सकते हो क्या भी खाना है भी बना सकते हो क्या बेर खाना है ब क्या अपन मिट्टी बना सकते हैं अपन मिट्टी भी नहीं बना सकते हैं अपन नदियां नहीं बना सकते हैं अपन पहाड़ अपन कुछ भी बना नहीं सकते हैं अपन इनका उपयोग करते हैं विचार करना कि हम लोग दे रहे हैं जादा कि पा रहे हैं जादा ठीक है हम लोग देते जाता है कि पाते जाता है पताई थोड़ा विचार करिए कैसे पताओ थोड़ा नदियों से पानी आता है बहुत अच्छी बात है हाँ प्रकृती हमको देती है हमसे लेती क्या है हम उसको क्या देते है कुछ भी नहीं बेटा तो हाथ तो जोड़ सकते हैं कि है प्रकृती मा आपने हमें जो कुछ भी दिया है हम बहुत सो भागिसाली है है ना और हम इसकी सुरक्षा करेंगी जैसे आपको हम कोई चीज खाने को दें या आपको कोई चीज हम उपहार दें ठीक आप उसको क्या करो बढ़े अच्छे पैक करके घर ले जाओगे मम्मी को दोगे पापजी को दोगे मम्मी पापजी ये बाबाजी ने दिया हमको गिफ्ट दिया है ये प्रसाद दिया है जो भी दिया है है ना उसकी क्या करने पड़ेगी केर करनी पड़ेगी सुरक्षा करनी पड़ेगी जैस वर ने दिया जादा है हमने कुछ नहीं दिया उनको गीत गाते है इतनी सक्ति मुझे हमें देना दाता क्या गीत है आदा आपको कौन सा है भूल कर भी कोई भूल हो ना इतनी सक्ति हमें देना दाता मन का विश्वा से कमजोर हो ना हम न सोचें हमें क्या मिला है हम ये सोचें किया क्या है अरपन हम ये सोचें हमने क्या दिया है अपन वही बात कर रहे थे न, कि हम सोचें कि हमने क्या दिया है, तो हमने तो कुछ दिया ही नहीं, हमने तो सिर्फ लिया ही लिया है, इसलिए ये हमको हमेशा प्रार्थना करना परमात्मा के सामने जब भी खड़े हो, है न, अपन तो हमेशा बोलते हैं कि मुझे तो सूर्य बनना हैं क्यों बनना सूरज हमें रोसनी देता हवा नया जीवन देती है भूख मिटाने को हम सब की धर्ती पर होती खेती है औरों का भी हितो हो जिसमें हम ऐसा कुछ करना सीखें देश हमें देता है सब कुछ हम भी तो कुछ देना सीखें हमारे बच्चे बहुत होसे आ रहे है कि आप लोग इतने समझदार बच्चे हैं कि आपको सब कुछ पता है और बच्चे ही बदल सकते हैं स्रश्टी को ठीक है बीज नहीं होगा तो क्या कर लोगी बीज नहीं होगा तो पौधा तयार नहीं होगा ठीक है पौधा कैसे तयार होगा बीज से ही पौधा तयार होगा और आप लोग बीज है छोटे-छोटे बच्चे क्या है बीज है आपको विशाल व्रक्ष बनना है क्या बनना है विशाल व्रक्ष बनना है तो बोले भारत माता की धरती माता की हमारे प्यारे बच्चों की हमारे माता पिता की जै हो सीता राम सीता राम बहुत बढ़े हैं बोलो सेता राम सेता राम सेताराम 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 सीता राम सीता राम सीता राम सीता राम सीता राम सीता राम रादे शाम राधे शाम राधे शाम राधे शाम राधे शाम राधे शाम सेता राम सेता राम सेता राम सेता